नमस्कार मित्रों कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ कि आप स्वास्थ होंगे मस्त होंगे मित्रों मैं आपके लिए एक यह ब्लोग वीडियो बना रहा हूं क्योंकि काफी समय से इंजन रिपेरिंग की वीडियो चैनल पर अपलोड नहीं हो पा रही है कारण क्या है आप देख सकते हैं कि ये मेरा नया घर बन रहा है जिसकी मैं तराई कर रहा हूँ मित्रों उस समय की वीडियो की जो है वोईस रिकोर्ड ना हो पाई तो अब मैं ये अलग से रिकोर्ड कर रहा हूँ तो मित्रो बने रहेगा वीडियो पर वीडियो पूरा देखेगा और चैनल को शपोर्ट अवस्य करना वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजेगा तो ये देखी इस तरह से हम तराई कर रहे हैं इसकी सुबह सुबह का मौसम है तो तराई कर देते हैं क्योंकि ये जो हिस्सा है तयार हो चुका है तो अब देख लिजिएगा अब बारी आ गई है छट ढलाई की तो चट ढलाई के लिए ये मिक्सर मशीन लगाई गई है और ये उपर कुछ एरिया खाली था तो जिसमें डूला बना कर ये उपर में चट पर ये माल पुझाया जा रहा है ये सभी कारिगर यहाँ पर लगे हुए हैं तो ये मिक्सर ग्रेंडर में इस तरह से ये लोग वर्क कर रहे हैं उपर चट पर भी काफी लोग हैं जो मैं अभी दिखाने जा रहा हूँ आपको तो ये देख लिजिएगा ये सिमेंट लगा रहे हैं हम इसमें बैदर प्लस अल्टर ट्रेक का जिसकी सला दी गई थी तो मित्रों ये सिमेंट लगाया जा रहा है इसमें ये इस तरह से कार्य चल रहा है तिन चार गंटे में लगबग 800 फिट का ये लिंटर है जिस पर छत धलाई की जा रही है तो अब ये देख लिजएगा इस तरह से ये दो रूम बने हैं बरांडे शहीद इदर ये बच्चे खड़े वें ये दर मेरा बड़ा बेटा गया है एक साइड को तो मित्रो ब्लोग वीडियो मेरे से अभी नहीं बन पाती हैं तो ये आपकी जानकारी के लिए बना रहा हूँ ताकि अपनी यूट्यूब फैमली को पता लग जाए कि देखिए ये जीना है इस तरह से जीना बनाया गया है एक साइड में उत्तर की साइड में जीना बनाया गया है ये ये हमारी मिस्त्रन है मालकिन इस घर की मिस्त्री बैठे वे हैं ये मालकिन है घर की तो इधर ये सब कारे चल रहा है ये 800 फिट का लेंटर की शती ये माता जी है हमारी ये भाईया कारे कर रहे हैं यहां पर ये छोटा बेटा है जो फावडा ले रखा है ये छोटा बेटा जो फावडा चला रहा है बाकी सब एक ये बेटिया थी मेरी ये वियू कुछ ऐसा है चारोतरा फर्याली है घर के आगे को छोड़कर वैसे सभी दिशाओं में ये हर्याली का माहूल है क्योंकि यहां पर खेत हैं मित्रों ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको पता लग जाए और मुझे भी कुछ खुशी है तो इसलिए और इसी कारण से जो इंजन की वीडियो है वो अपलोड नहीं हो पाई है तो मेरी हालत भी कुछ कई दिनों से ऐसी होगी है देख लिजिएगा दाड़ी वगएरा भी नहीं बनी है क्योंकि काफी मेहनत का काम और भागा दोड़ी बहुत ज़्यादा होगी है यह हमारे मिस्त्री साहब है जिनोंने यह कारण पूरा किया है यह मैडम है यह आशा देवी आशा देवी मालकिन है यह साहब तो यह देख लीजिएगा यह दामाद हैं हमारे टी-शर्ट वाले यह भाई है चाचा का लड़का है प्रेमपाल यह दामाद हैं टी-शर्ट वाले नीली यह एक बेटा है बराबर में यह देख लीजिएगा इस तरह से यह कुछ व्यू है गाउं का इस तरह के नजारे हैं यहां तो अब यह देख लिजीगा यहां से जुगार वाजी करके यहां से माल ले जाया जा रहा है तो मित्रो वीडियो यहीं तक है नमस्ट